हेलो friend, welcome back to my channel. तो फ्रेंड, आपके इधर सब्जी का क्या रेट चल रहा है ज़रूर बताइएगा। अभी तो खैर सब जगह सब्जी का रेट ज़्यादा ही चल रहा है, तो मैं थोड़ा थोड़ा ही सब्जी लाती हूँ और फ्रेश लाती हूँ, बनाने भरी और फ्रेश ही बनाती हूँ ज़्यादातर। जैसे सस्ता रहता है तो लोग ज़्यादा खरीद लेते हैं, फ्रिज में रख करके स्टोर करके बनाते हैं, और महंगा रहता है थोड़ा थोड़ा लोग लाते हैं, तो उसी तरह से थोड़ा थोड़ा मैं ले करके आती हूँ और स्टोर नहीं करती हूँ, साथ के साथ फ्रेश ही ले कर आती हूँ और बना देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने आज lauki ki sabji बनाने वाली हूँ दूसरे तरीका से फ्रेंड, तो बिल्कुल मैं फ्रेश लेकर के आई हूँ। यहाँ पर दो मैं लौकी आपको दिखा रही है, बहुत ही टुनमुन के मेरे को लग रहा है लौकी जो है, छोटा छोटा देखिए इस तरह से बाल बाल दिख रहा है इसका, ये बहुत ही फ्रेश है। दोनों में इसी तरह से हम लोग क्या करते हैं ना, चेक करते हैं इस तरह से ना, देखिए नेल्स ना अंदर थोड़ा सा इस तरह से चुभा करके देखते हैं तो बीज वाला तो नहीं है, इस तरह से चुभ जाता है तो पता चल जाता है कि बीज वाला है कि फ्रेश है। तो इस तरह से चुभ गया था, लेते टाइम मैंने चुभा करके भी देखी थी, अभी आप लोग के सामने भी दिखाई। तो इसका मतलब बिल्कुल फ्रेश है। छोटा सा मैंने ली हूँ ना, पकौड़े इसका काफ़ी अच्छा बनता है और बिल्कुल एकदम फ्रेश फ्रेश सब्जी है फ्रेंड। और अभी सब्जी का रेट काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ है, सब जगह बढ़ा हुआ है। तो यहाँ पर सबके मतलब सब्जी <laughs> मैं हिसाब से लेकर आई हूँ, सबको जो अच्छा लगता है उसी हिसाब से सबके लिए लेकर आई हूँ। यहाँ पर करेला ली हूँ और लौकी ली हूँ, और बेटी भी साथ में गई थी तो उसको ना ये मिर्च का पकौड़ा काफ़ी अच्छा लगता है, जो पकौड़े वाले बड़े वाले जो मिर्च आती है ना, तो उसने अपने लिए मिर्च ली है। वो ना मतलब आजकल कुछ ज़्यादा ही स्पाइसी खाना पसंद करने लगी है। और यहाँ बेटा को मेरे को भिंडी का काफ़ी अच्छा लगता है भुर्जी, तो मैं उसके लिए भिंडी ली हूँ। और फ्रेंड आपसे एक रिक्वेस्ट है, आज मैंने बाहर से जब सब्जी लेकर के आई ना तो देख रही थी पाम ऑयल में लोग इधर बना रहे थे, मतलब उसमें फ्राई कर रहे थे जलेबी समोसा जो भी बनता है। पाम ऑयल बहुत ज़्यादा नुकसान करता है फ्रेंड। मैंने आकर के सर्च करके देखा नेट पे पाम ऑयल होता क्या है, तो बहुत ज़्यादा नुकसान दिखा रहा है। तो आप लोग प्लीज़ बाहर के खाना नहीं खाइए। और इंडिया में ज़्यादातर वही लोग का तो यूज करते हैं, मैंने सर्च करके देखा तो दिखा रहा था इंडिया में ज़्यादातर यही सर्च यही ज़्यादातर लोग मतलब यूज करते हैं, क्योंकि काफ़ी सस्ता रहता है पाम ऑयल जो होता है। हम घर में जो खाना बनाते हैं रिफाइंड ऑयल भी नहीं बनाते हैं, घी में बनाते हैं या सरसों तेल में ही बनाते हैं। और बाहर जो बनता है ना वो पाम ऑयल में ही बनता है। तो मैंने आज देखा तो मैं आप लोग के साथ ये बात बता रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए बातों बातों में सारा सब्जी मैंने इधर सेट कर ली हूँ और सब्जी में साइड में रख दी हूँ। मेरा जो सब्जी बनाने वाला है ना वही मैं सब्जी यहाँ पर ले ली हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैं लौकी का सब्जी बनाने वाली हूँ, तो मैं लौकी ले ले रही हूँ क्योंकि लौकी मेरे को काफ़ी अच्छा लगता है, lauki ki sabji, और मुझे बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड, मतलब बहुत अच्छा। और सिंपल सब्जी ना ज़्यादा ही अच्छा लगता है मुझे। गांव में इस तरह से सिंपल सब्जी बनता था ना, मुझे मतलब ऐसे मैं तीन रोटी खाती हूँ, लेकिन इसके साथ चार पांच रोटियाँ मैं खा जाती हूँ। बहुत टेस्टी लगता है, बिल्कुल सिंपल वाला तरीका जो बनाती हूँ इस तरीके से बनाइएगा, आपको भी अच्छी लगेगी। इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा, काफ़ी टेस्टी लगती है। तो मैंने ना पहले छील लिया था लौकी को और धो ली थी। आपके इधर इसे क्या बोलते हैं कहीं इसे घिया भी बोला जाता है, कहीं कद्दू, कहीं लौकी, तो आप जो भी बोलते हैं आप देखकर पहचान जाइएगा। इसको धो करके अच्छी तरह से मैं कटिंग कर ली हूँ। छीलने के बाद धो लीजिएगा, उसके बाद आप कटिंग करिएगा, क्योंकि दवा वगैरह डाला रहता है काफ़ी ज़्यादा सब्जियों पे। उसके बाद देखिए मैं यहाँ पर एक कुकर ली हूँ। कुकर में कुछ भी नहीं है, तेल मसाला आप देख सकते हैं, बस सिंपल सा कुकर में मैं डाल दी हूँ। और टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं नमक डाली हूँ। तो लौकी में ना थोड़ा कम ही नमक डालिएगा, क्योंकि ये थोड़ा पानी छोड़ता है ना, थोड़ा सा हो जाता है तो फिर ज़्यादा डार्क नमक होगा तो टेस्टी नहीं लगेगा। थोड़ा सा मैं एक दो चम्मच के जितना पानी डाल ली हूँ। और इसको ना हम एक बीसिल लगाएंगे तेज़ पर। अगर आपका सब्जी मतलब बीज वाला है ना तो एक बिसिल में नहीं वो पकेगा, नहीं गलेगा, तो आप क्या करें, एक तेज़ पर विसिल लगा लें और उसके बाद कम कर दें और एक कम पे लगा लें। मैं इसको अभी भी वेट कर लेती हूँ, एक विसिल आने देती हूँ। तब तक हम यहाँ पर आटा लगा लेते हैं, क्योंकि नाइट में हम लोग रोटी सब्जी ही खाते हैं ज़्यादातर। तो दोपहर में जो भी बनता है राइस वगैरह बनता है, और रा, रात में बनाती हूँ तो मैं रोटी ही बनाती हूँ। तो यहाँ पर मैं आटा लगा करके इधर साइड में रख दे रही हूँ। तब तक आधा घंटा मैं छोड़ देती हूँ रेस्ट होने के लिए। आधा घंटा या दस पंद्रह मिनट ज़रूर छोड़िएगा। यहाँ देखिए ये भी बीसिल आ गई है सब्जी में। तो यहाँ पर मैं अब गैस को बंद कर देती हूँ। अगर आपका एक बीसिल में नहीं पक रही है सब्जी तो आप दो बीसिल लगा लीजिए, कोई नहीं। बट ये जो बिल्कुल फ्रेश था ना घिया लौकी, तो ये एक बीसिल में ही गल जाती है। अगर बीज वाला रहता है तो एक बीसिल में नहीं गलती है। तो यहाँ पर मैं चेक करी थी तो अच्छी तरह से गल गई थी। तो यहाँ पर देखिए मैं उतार ली हूँ नीचे गैस से। अब हम क्या करेंगे, फिर से चलते हैं इधर गैस की तरफ। तो एक मैं पैन बैठा ली हूँ और इसमें हम उसका एक तड़का देंगे। तो आप जब भी लौकी का सब्जी बनाइए ना फ्रेंड, तो घी में ही बनाइएगा, काफ़ी टेस्टी लगता है। मैं घी में ही बनाती हूँ और बाकी सब्जी मैं मस्टर्ड ऑयल में बनाती हूँ, सरसों का तेल में। रिफाइंड ऑयल तो बिल्कुल यूज ही नहीं करते हैं हम लोग किचन में, बस कुछ फ्राई वगैरह करना होता है जैसे पूड़ी समोसा, तो उसी में सनफ्लावर यूज करते हैं। और बाकी मैं सरसों तेल में ही खाना बनाती हूँ या तो घी में बनाती हूँ। यहाँ पर मैं घी जैसी मेल्ट हो गया, एक मैं ना लाल मिर्च को इस तरह से तोड़कर डाल दी और एक छोटा चम्मच मेथी दाना डाली हूँ। मेथी दाना ज़रूर डालिएगा lauki ki sabji में, काफ़ी फ्लेवर इसका अच्छा आता है। उसके बाद एक चम्मच मैं यहाँ पर हल्दी पाउडर डाली हूँ, उसमें बहुत कम मसाला पड़ता है फ्रेंड। और फ्लेम को लो ही रखिए, क्योंकि घी जब में जब भी आप कुछ बना रहे हैं तो घी बहुत तो इसमें बॉयल किया हुआ लौकी मैं डाल दी हूँ। और साथ में ना यहाँ पर देखिए मैं काली मिर्च और ये जीरा मैं थोड़ा सा लेकर के यहाँ पर पीस ली थी, मतलब चार पांच दाना काली मिर्च था और एक छोटा चम्मच जीरा था। तो दोनों का ना मैं सूखे ही मतलब मैं पीस ली थी। आप चाहें तो पानी डालकर भी पीस सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा जब हम पीसते हैं ना तो पानी डालने के बाद वो पिसाता नहीं है, तो इसीलिए मैं सूखा ही पीस ली थी। और लास्ट में डालना है फ्रेंड, और डालने के बाद बस इसको हमें गैस को बंद कर देना है। डालने के बाद ज़्यादा देर इसको नहीं पकाना होता है, इसका काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है जीरा और काली मिर्च का। तो यहाँ पर देखिए मैं लास्ट में डाल दी हूँ और थोड़ा सा आपको इस तरह से मैसी मैसी कर लेना है, मतलब हल्का सा प्रेस इस तरह से कर दीजिएगा ना, तो ये हल्का सा मैसी मैसी टाइप पर हो जाता है। तो ये सब्जी काफ़ी टेस्टी लगता है खाने में। तो यहाँ पर देखिए इसी तरह से सब्जी हमें बन जाती है फ्रेंड। तो ये सब्जी बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। अब हम क्या करेंगे, इस सब्जी को ना साइड में हम निकाल कर रख देते हैं।
और ये सिंपल वाला सब्जी ना फ्रेंड काफ़ी टेस्टी लगता है मुझे, बिना मसाले वाली बिल्कुल सिंपल मैं बनाई हूँ। अब जो मैं यहाँ पर आटा गूंद करके रखी थी वो भी हमारा कम से कम आधा घंटा के लिए मैं छोड़ दी थी। एक बार हम फिर से हाथ से इस तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे हमें रोटी बना करके तैयार कर लेना है। जिस तरह से नॉर्मल हम रोटी बनाते हैं उसी तरह से। तो मैं जिस तरह से रोटी बनाती हूँ फ्रेंड ना, मैं क्या करती हूँ गरम गरम रोटी बनाती रहती हूँ और मतलब मैं खिलाती रहती हूँ, क्योंकि मुझे काफ़ी अच्छा लगता है इस तरह से गरम गरम रोटी बनाते जाइए और लोगों को खिलाते जाइए। थोड़ा सा मैं इसमें घी लगा दी हूँ और थोड़ा सा मैं साथ में आंवला का अचार और आंवला का लौंजी मैं रख दी हूँ प्लेट में। मैं पहले ही काफ़ी पहले इसका वीडियो में शेयर कर दी हूँ, आप ज़रूर देखिएगा मेरे चैनल पर।